टीवी स्टार हीना खान को बिग बॉस के घर में घरवालों ने टागट बनाया हुआ है और घर के बाहर भी टीवी इंडिस्ट्री उनके बारे में नेगेटिव कॉमेंट्स कर रही है क्या वाक्षी में हीना जिस तरह का गेम खेल रही है वो उनकी इमेज को नेगेटिव बना रहा है इस पर हीना के बॉइफ्रेंड रॉकी जैसवालने की जूम से एक्स्क्लूजव बात हीना के जो सबसे बड़ा कॉंपरिटर है घर के अंदर वो है विकास अब विकास एक influential बंदा है he's been doing a lot of work in industry और उनके बहुत सारे celebrity friends है और बहुत सालों से हैं और उनका वाजिव है कि वो अपने दोस्त को support भी करें एक चीज जो वो थोड़ा सा नहीं कर पा रहे हैं सही वो यह है कि जिस चीज के लिए वो हीना को judge करते हैं जो कि शायद हीना उसका 2% भी नहीं कर रही है वो उससे जादा बाहर कर रहे हैं किसी एक ऐसी इंसान के बारे में जो एक घर के अंदर isolated है और उसको कुछ नहीं पता तो किसी को judge करने से पहले उनको अपने उपर भी देखना चाहिए कि वो क्या कह रहे है वेल हीना खान के लिए एक और negative चीज सामने आई है कि उनके support में tweet करने के लिए fans को पैसे दिये जा रहे हैं और हीना के लिए social media पर fans का support खरीदा जा रहा है जिस पर भी Rocky ने दी अपनी सफाई मुझे कोई बता दो कौन है जो पैसे लेखे social media पर ये करता है मैं उसको जाकर बोलूगा भाई तू एक certificate दे दे के मैंने ये नहीं कराया मैं आपको सच बता हूँ आप मेरे किसी भी वक्त आप देख लो मैं कहीं भी बात कर रहा हूँ मैं हमेशा है कहता हूँ, social media देश का एक बहुत छोटा, important है पर बहुत छोटा एक segment है जिससे लोगों की mindset पर फर्क पड़ता है देश at large, they are not on social media, people who vote, majority are not on social media specifically on twitter, मैं क्यों करूँँगा कुछ paid trend जिससे मुझे कुछ फायदा ही नहीं होने वाला है और हिना के fans automatically सब कुछ कर लेते हैं, मुझे पता भी नहीं चलता, मुझे links भेजते रहते हैं कि देखो हमने आज हिना के लिए किया, हमने आज हिना के लिए वो किया मैं social media पे अगर आप मुझे थोड़ा सा भी जानते हैं तो मैं social media पे ये big boss से पहले बिल्कुल भी active नहीं था, मेरे tweets महीने में एक बार भी नहीं होते थे तो मैं उतनी जादा magnification के साथ नहीं देखता social media को तो paid trend कराना तो बहुत दूर की बात है, मुझे अगर पैसे खर्च करना है तो मैं उसके लिए कुछ gift खरीदूँगा, उसको लिए paid trends नहीं करवाओंगा